प्रकरण को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। प्रकरण को इंग्लिश में आप incident, case या Scandal कह सकते हैं। incident, case या Scandal. incident की स्पेलिंग होती है I N C I D E N T incident, C A S E case या S C A N D L scandal. यानी कि प्रकरण का मतलब होता है कि एक ऐसी घटना जो किसी लंबी कहानी या इतिहास या जीवन का हिस्सा हो, लेकिन जिसे अपने आप में पूर्ण माना जाता है। यानी कि कोई पूरा एक case होता है या कोई incident होता है तो उसको भी आप एक प्रकरण कह सकते हैं। इसके अलावा प्रकरण का मतलब होता है कि कोई जैसे किसी ने कोई घटना हुई, कोई कांड कर दिया या कोई बुरी चीज़ हुई तो उसको भी एक प्रकरण कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में आप Scandal कह सकते हैं। इसके अलावा प्रकरण जो है किसी विषय या घटना आदि का वर्णन का वह भाग होता है जो किसी ग्रंथ का भाग हो या किसी किताब का हिस्सा हो, तो उसको आप इंग्लिश में Episode या chapter कह सकते हैं। यानी कि किसी ग्रंथ का वह विभाग जिसमें किसी एक विषय या घटना आदि का वर्णन हो, तो इसको आप Episode या chapter भी कह सकते हैं। तो प्रकरण का कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, जिसके लिए अलग-अलग शब्दों का इंग्लिश में इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।